Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम अर्चना है। आज हम अंगूर से किशमिश तैयार करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। किशमिश बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही सस्ता पड़ता है। आजकल अंगूर बहुत ही सस्ता मिल रहा है। बाजार से 200 ग्राम का किशमिश का पैकेट लाते हैं तो वो कितने डेढ़ सौ कप मिलता है, लेकिन डेढ़ सौ में आप यहाँ पर एक किलो किशमिश तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। तो जितना आपको किशमिश बनाना हो उसी हिसाब से आप अंगूर बाज़ार से ले आएँ। और मैं आपको सजेस्ट करती हूँ कि फर्स्ट टाइम बना रहे हैं तो एक किलो अंगूर से ही शुरू करें। तो मैंने एक किलो अंगूर बाज़ार से मंगा लिया है और इसे तीन बार पानी से वॉश कर दिया है। वॉश करने के बाद इडली स्टैंड हो चाहे कोई दूसरा बर्तन हो जिसमें आप इडली ढोकले बनाते हैं उसमें इसे स्टीम कर सकते हैं। तो मैंने इडली ढोकले वाले स्टैंड ले लिया है, इडली मेकर ले लिया है। दोनों स्टैंड में मैंने अंगूर भर दिया है, नीचे एक गिलास पानी डाल दिया है और वन बाय वन करके इसे रख देंगे। ऊपर से लिड डाल देंगे, गैस ऑन कर देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, दो मिनट तक पकने देंगे। एक मिनट बाद आप इसे चेक करेंगे और देखेंगे कि नीचे का यानी अंदर जो स्टैंड है वो पहले पक जाएगा क्योंकि वह अंदर है, तो उसे हम ऊपर कर देंगे और ऊपर वाले स्टैंड को नीचे कर देंगे। फिर से हम ढककर इसे एक मिनट तक पकने देंगे। या फिर आप इस चीज़ का ध्यान रख सकते हैं कि अगर आपके गैस फ्लेम ज़्यादा है, जल्दी कुक हो जाता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि अंगूर बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, इसे गलाना नहीं है, इतना पकाना है कि यह अंदर तक हल्का हल्का सॉफ्ट हो जाए। वाह, कितना अच्छा लग रहा है ना देखकर, मतलब यकीन नहीं हो रहा है कि किशमिश को हम अपने घर पर तैयार कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ऊपर का भी पक चुका है, अंदर का भी पक चुका है। अब हम इसे पकते हुए दो मिनट हो चुका है और यह पककर तैयार हो चुका है, यह अंदर तक सॉफ्ट हो चुका है। तो इसे हम ड्रेन कर लेंगे। बचा हुआ भी इसी तरह से पकाकर तैयार करेंगे। ड्रेन करने के बाद थोड़ी देर हम इसे ठंडा होने देंगे। जब यह हल्का ठंडा हो जाएगा तब हम इसे फैलाएंगे। सुखाने के लिए हमें इसे धूप में रखना है। तो धूप में हम एक बेड बिछाएंगे, इसके ऊपर एक कॉटन का शीट बिछाएंगे या पॉलीथीन बेड शीट पर भी बिछा सकते हैं। तो जैसे कि मेरा पहले से यहाँ पर बेड बिछा हुआ है, मैंने चावल का पापड़ तैयार किया है तो उसके लिए मैंने बिछाया हुआ है। तो इस बेड के ऊपर जगह है तो मैं इसी पर इसे फैला देती हूँ। इस तरह से हम अंगूर को इस पर फैला देंगे और पूरे दिन इसे धूप लगने देंगे। बचा हुआ भी पककर तैयार हो चुका है तो इसे भी हम ड्रेन करेंगे, हल्का ठंडा करेंगे, उसके बाद हम इसे भी फैला देंगे। तो यह भी ठंडा हो चुका है तो इसे भी फैला देंगे और इसे पूरा दिन धूप लगने देंगे।
अब हम चलते हैं अपनी दूसरी रेसिपी की तरफ, यानी कि काले अंगूर से किशमिश बनाने की तरफ। इसमें भी सेम प्रोसेसिंग करना है। बर्तन में थोड़ा सा पानी डालेंगे, दोनों स्टैंड पर अंगूर भर देंगे और वन बाय वन कर रख देंगे, ऊपर से लिड लगा देंगे, लिड लगा देंगे और बीच में हमें स्टैंड को चेंज भी करना है, अंदर का ऊपर करना है और ऊपर के स्टैंड को अंदर करना है ताकि दोनों को बराबर हीट लगे। इसमें कुछ अंगूर बड़े साइज के होते हैं तो उसे पकने में थोड़ा टाइम लगता है। इतना टाइम इसे दे ताकि वो भी सॉफ्ट हो जाए और दूसरे अंगूर गलने ना पाए, खराब होने ना पाए। तो आप देख सकते हैं कि ये अभी पककर तैयार हो चुका है। इसे भी हम ड्रेन कर लेते हैं और जब यह हल्का ठंडा हो जाएगा तो इसे भी फैला देंगे। अब हम चलते हैं अपनी तीसरी मेथड की तरफ, यानी कि बॉइलिंग मेथड। बॉयल करने के लिए मैंने दो लीटर पानी पतीला में ले लिया है और इसे उबलने के लिए चढ़ा दिया है और जब यह अच्छी तरह से उबलने लगेगा तब हम अंगूर को इसमें डालेंगे। एक किलो अंगूर मैंने ले लिया है, इसके दाने निकाल लिया है, वॉश कर लिया है और अब यह पानी उबलने लगा है। तो अब हम इसमें सारे अंगूर को डाल देंगे, एक बार मिक्स करेंगे, लिड डालकर एक मिनट के लिए इसे पकने देंगे। ध्यान रखें कि बीच-बीच में इसे मिक्स करते रहें ताकि ऊपर अंदर सभी अंगूर बराबर पके। तो पकते हुए एक मिनट हो चुका है, यह सॉफ्ट हो चुका है। हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसे गलाना नहीं है। तो अब हम इसे ड्रेन कर लेंगे। जैसे ही हल्का ठंडा होगा फैला देंगे। ठंडा हो चुका है तो अब हम इसे भी मैट पर डालेंगे और इसे भी फैला देंगे। एक किलो अंगूर से ढाई सौ ग्राम किशमिश तैयार होता है। तो जितना आपको किशमिश बनाना हो उसी हिसाब से अंगूर भी रखें। तीनों अंगूर को मैंने बराबर फैला दिया है। पूरा दिन हम इसे धूप लगने देंगे। इसे हमें तीन दिन तक धूप में रखना है। अब हम क्या करेंगे कि एक पतला चुन्नी लेंगे, दुपट्टा लेंगे और इसको कवर कर देंगे। कवर करने से फ़ायदा ये होगा कि इसके ऊपर कोई डस्ट नहीं जाएगा, मक्खियाँ नहीं बैठेगी, चींटियाँ नहीं लगेगी और मेरे यहाँ बंदर बहुत आता है तो बंदरों के नज़र से भी बचा रहेगा।
बट सूखने में थोड़ा टाइम लगेगा। पूरा दिन धूप लग चुका है। अब देख सकते हैं कि पूरा दिन धूप लग चुका है। अब हम इसे उठाकर अंदर करेंगे और नेक्स्ट डे फिर से इसे हम धूप में रखेंगे। तो दूसरे दिन भी मैंने इसे धूप में फैला दिया है। आप देख सकते हैं कि कितना सूखा है। फिर से हम इसके ऊपर दुपट्टा डाल देंगे और इसे छोड़ देंगे। बीच बीच में हम इसे मिक्स करेंगे, थोड़ा सा हिला देंगे ताकि सभी अंगूर को बराबर धूप लगे। है और यह लगभग तैयार हो चुका है। अब अभी यहाँ देख सकते हैं जिस अंगूर का दाना बड़ा था वो अभी नहीं सूखा है, यानी इसे एक दो दिन और लगेगा। और जिसका दाना मीडियम या छोटा था वो सूख चुका है, तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। उठा लेते हैं और इसे हल्का ठंडा होने देंगे, नॉर्मल टेम्परेचर में आने देंगे। इसके बाद हम इसे एक जार में भर कर साल भर तक स्टोर कर सकते हैं, किसी मीठे स्वीट डिश में डाल सकते हैं, बच्चों को खिला सकते हैं और जैसे भी आपको मन हो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी तरह से किशमिश आप अपने घर पर बनाइए। अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और लेटेस्ट रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।